Hello students, welcome to GuruPhy. In this lecture 5.1 we will discuss the capacitance of an isolated spherical conductor. So हमारे पास एक Spherical Conductor है जिसकी रेडियस है r। अगर इसको charge देते हैं हम आउटसाइड तो ये केवल कहाँ रह जाएगा, इसकी सरफेस पर। सपोज charge कितना दिया हमने, Q। पोटेंशियल कितना होता है charge Spherical Conductor की वजह से, K Q upon R। R क्या है इसकी रेडियस। सो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon R। So Q by V will be equal to four pi epsilon naught R। Q by V क्या होता है, capacitance. तो C comes out to be four pi epsilon naught R। So जो capacitance है वो किस किस फैक्टर्स पे डिपेंड कर रही है, एक तो रेडियस, रेडियस का मतलब शेप और साइज, दूसरा ये, और एप्सिलॉन नॉट क्या होता है, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। अगर मीडियम हो जाए तो मीडियम की परमिटिविटी आ जाएगी। तो शेप और साइज पे डिपेंड कर रहा है और मीडियम पर डिपेंड करता है। जैसे हमने last lecture में डिस्कस किया है capacitance किस किस फैक्टर पे डिपेंड करती है, शेप, साइज, मीडियम और नियर बाई कंडक्टर। अब नियर बाई कंडक्टर तो कोई पास में रखा नहीं है इसके, तो शेप और साइज पे डिपेंड कर रही है और दूसरा मीडियम पे। ये हो गया medium and shape and size. For a medium of permittivity epsilon, C will be equal to 4 pi epsilon R। और हमें पता है जो K होता है वो किसके बराबर होता है, एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो एप्सिलॉन किसके बराबर हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट के। सो यहाँ हम लिख सकते हैं 4 पाई एप्सिलॉन नॉट के आर। सो अगर इसको हम सी नोट कंसिडर कर ले तो ये क्या आ जाएगा, के सी नोट। सो जो मीडियम है अगर हम उसको चेंज कर दे तो जो capacitance है वो के टाइम्स हो जाएगी, अगर मीडियम का dielectric constant कितना हो, के। So the capacitance becomes K times. अब हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि जो charge कंडक्टर है उसके पास एक दूसरा कंडक्टर ला के रख दें हम, सो capacitance पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। सो इसी को हम बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ कैपेसिटर्स।